प्रियांका चोपडा नर्गिस फाकरी और इश्वर्या राय बच्चन के बाद अब बॉलिवुड की एक और बाला दिखाई देंगी एक इंटरनाशनल फिल्म में जी हाँ इंडो चाइना प्रोजेक्ट पे बन रही एक इंटरनाशनल फिल्म कुंगफु योगा में बॉलिव कि अधिचल शरावत के बाद अब कट्रीना के चाइनीज एक्टर जैकी चैन के सातरों के सानों के इंटरनाशनल नोट्रोजेक्ट में करें сторलब जो इसे यह को बता तादिए Channel का ये फुर्स इंटरनाशनल प्रोजेक्ट है और फिल्म में Cat एक Chinese University में इंडियन प्रोफेसर का रोल प्ले करते हुई दिखाई देंगी वहीं Jackie Chan फिल्म में Chinese Archaeologist बने हैं जो फिल्म में Katrina के साथ खजानी की खोच करते हुए दिखाई देंगे इतना ही नहीं एक था टाइगर में सलमान के साथ आक्शन सीन कर चुकी Cat अब एक बार फिर कुंगफू योगा में Jackie Chan के साथ जबरदस्त आक्शन सीन करेंगी वैसे इस फिल्म के लिए बॉलीवोड के Mr. Perfectionist आमिर खान का अप्रोच किया गया था लेकिन अपनी फिल्म दंगल की शूटिंग में बिजी रहने की वज़े से आमिर इस चाइनीज फिल्म के लिए डेट्स नहीं निकाल पाए और अब सुनने में आ रहा है कि आमिर के रोल के लिए फिल्म के डरेक्टर स्टैनले टॉंग ने आक्टर टाइगर शॉप से बात की और उन्होंने इस फिल्म में काम करने के लिए अपनी हामी भी बढ़ दी है हालकि इस बात को लेकर टाइगर की तरफ से अभी तक कोई ओफिशल अनाउंस्मेंट नहीं हुई है कल बॉलिवुट में अपना डंका बजाने वाली कैट अब हॉलिवुट में भी चाने को तयार है कल अब देखते हैं कि अपने इस इंटरनाशनल डेब्यू से क्या अपने फैंस का दिल जीत पाती है या नहीं